Hi everyone, hello my dear students, once again welcome on Vedantu NEET made easy. क्या हालचाल है सभी बच्चों के? आई एम रियली होपफुल कि सारे बच्चे NEET का End Game सीरीज जरूर देख रहे होंगे और इसमें जो भी हम आपको short short important important topics cover up करवा रहे हैं, ये सारे के सारे टॉपिक्स आप देख रहे हैं बिकॉज ये आपके NEET एग्जामिनेशन के लिए most most important topics choose करके हम आपको समझा रहे हैं। ठीक है, तो आज के सेशन में हम लोग male and female reproductive system में कैसे क्वेश्चंस आज तक फ्रेम किए गए हैं, जनरली किस टाइप के क्वेश्चंस इस टॉपिक में से उठ करके आने वाले हैं, ये वाली बात को समझने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले देखो बेटा क्या टॉपिक्स इंपॉर्टेंट होते हैं। पहली बात अगर हम करें तो हमारे सामने ना डायग्राम्स बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस टॉपिक के। ठीक है, जैसे कि male reproductive system का लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन हो गया, female reproductive system का जो डायग्राम हमारे पास में देके रखा है, डायग्राम्स के ऊपर कई सारे टाइप के क्वेश्चंस फ्रेम हो सकते हैं। जैसे कि सिर्फ डायग्राम दे दिया और बोला कि भाई इसकी लेबलिंग बतानी है, तो आपको लेबलिंग बताने आना चाहिए कि वन पार्ट क्या लेबल्ड है, टू पार्ट क्या लेबल्ड है। ठीक है, जैसे कि इस डायग्राम में आप देख करके क्या बता सकते हैं, ये वन पार्ट जो लेबल किया हुआ है ये है सेमाइनल वेसिकल, है ना बेटा। ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है कि जो ये वन पार्ट लेबल किया गया है इसका फंक्शन क्या है, तो हम बोलेंगे सेमाइनल वेसिकल एक एक्सेसरी ग्लैंड है male reproductive system में, जो कि सेमाइनल प्लाज्मा के अंदर सिक्रेशन कंट्रीब्यूट करता है और सेमाइनल वेसिकल की सिक्रेशन फ्रक्टोज में रिच होती है। ठीक है, तो इस तरीके का क्वेश्चन भी आ सकता है कि the part labelled as one, ठीक है, आइडेंटिफाई करो उसको और उसका फंक्शन बताओ। तो we have to take care about all the portion जो कि हमारे एनसीईआरटी के डायग्राम में लेबलिंग दे रखा है, डायग्राम पोर्शन आपको आना चाहिए। सेकंड डायग्राम क्या है, तो आप देख पा रहे हैं ये लेबलिंग जो है ये एपिडिडाइमस की की हुई है। तो ये हमसे पूछ सकते हैं कि एपिडिडाइमस जो है वो हाईली कॉइल्ड डक्ट है, उसके अंदर कौन सी डक्ट मिक्स होती है या उसके थ्रू कौन सी डक्ट निकलती है बाहर। तो ऐसे डायग्राम बेस्ड हमारे पास क्वेश्चंस आ सकते हैं। ठीक है, उसके अलावा बेटा मल्टीपल कॉन्सेप्ट एप्लीकेशन के हिसाब से मैच द कॉलम भी इस चैप्टर में से पूछे जाते हैं जनरली। ठीक है, तो मैच द कॉलम में आप देख पा रहे हैं यहाँ पर हमारे सामने जो क्वेश्चन दे रखा है, कॉलम वन दिया है, कॉलम टू दिया है, placenta, zona pellucida, bulbourethral gland, Leydig cells, ये चार डिफरेंट डिफरेंट पार्ट उन्होंने हमें उठा करके दे दिए हैं male and female reproductive system में से मिला करके। ठीक है, अब हमें मैच करना है कॉलम को, है ना। तो हमें कब बन पाएगा ये क्वेश्चन, हमसे तब बन पाएगा ये क्वेश्चन जब हमने ऑलरेडी इसका थ्योरेटिकल पोर्शन ठीक से देखा हुआ है। तो male and female reproductive system में मैं आपको ऐसा बोल ही नहीं सकती कि ये वाला टॉपिक मत करो तो भी चलेगा, क्योंकि उसमें से हर एक सिंगल लाइन हमारी एनसीईआरटी की बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
ठीक है बच्चों, तो देखिए प्लेसेंटा, अब प्लेसेंटा के लिए क्या लगाएंगे, ऑब्वियसली एचसीजी लगाएंगे कि ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन नाम का हार्मोन प्लेसेंटा से सीक्रेट होता है, क्योंकि प्लेसेंटा एक टेम्पररी एंडोक्राइन ग्लैंड भी है। जोना पेल्यूसिडा ये लेयर होती है जो कि सेकेंडरी oocyte यानी कि ओवम के ऊपर कवरिंग कर रही होती है, ग्राफियन फॉलिकल में ऑब्जर्वेबल होती है। देन बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड ये लुब्रिकेशन करवाते हैं पीनिस का, ठीक है, during sexual intercourse, mucus type का सिक्रेशन इनका रहता है। लेडिक सेल्स बेटा टेस्टोस्टेरोन नाम का हार्मोन बनाते हैं, ठीक है, है ना। तो <clears throat> ए का टू, बी का थ्री, ऐसा ऑप्शन हमारे पास में सी दिया है तो इसका आंसर सी बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कैसा क्वेश्चन आ रखा है इसमें से। तो आप देखेंगे यहाँ पर अरेंजमेंट वाला क्वेश्चन आया हुआ है। अरेंजमेंट वाले क्वेश्चन में क्या बेसिकली बात हो रही है कि सीक्वेंस में बताओ कौन के बाद कौन आने वाला है। Now this is a very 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 important question क्योंकि ये कई बार आ चुका है, अलग अलग सालों में सिमिलर टाइप का क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो ये क्वेश्चन तो आपको 101% आना चाहिए, ये टॉपिक आपका परफेक्ट होना चाहिए सीक्वेंस वाला, ठीक है। इसमें करेक्ट सीक्वेंस बताना है स्पर्म के ट्रांसपोर्ट का। बताओ बेटा क्या होना चाहिए इस क्वेश्चन का आंसर देख के फटाफट से सारे बच्चे जल्दी देखो। देखो ये तो हम एलिमिनेट कर देते हैं कि टेस्टिस के डायरेक्टली बाद एपिडिडाइमस लिख दिया तो ये डक्ट तो नहीं होती टेस्टिस, ठीक है, तो कैंसिल कर दो। बाकी दो ऑप्शंस देखते हैं, तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के बाद में आता है रेटी टेस्टिस और रेटी टेस्टिस के बाद vasa efferentia, then epididymis, then vas deferens, then ejaculatory duct, urethra and then meatus, इसलिए इसका आंसर ए ही सही होने वाला है, ठीक है। So this is how the questions can be asked from the diagram portion, sequence wise, function wise, हर चीज पूछते हैं इस टॉपिक में से, ठीक है। शेयर टर्मिनल डक्ट क्या होती है रिप्रोडक्टिव एंड यूरिनरी सिस्टम की? अगेन अगर आपको डायग्रामेटिक क्लैरिटी है तो आप डायग्राम से ही बता देंगे कि male reproductive system में यूरेथ्रा शेयर डक्ट की तरह फंक्शन करती है, ठीक है। देन सेल्स के ऊपर क्वेश्चन आते हैं कि लीडिक सेल्स क्या बनाते हैं, सर्टोली सेल्स का क्या फंक्शन होता है, स्पर्मेटोगोनिया सेल्स मियोसिस माइटोसिस दोनों परफॉर्म करते हैं या नहीं करते हैं, ठीक है। देन लोकेशन वाइज क्वेश्चंस आ सकते हैं कि लीडिक सेल्स की लोकेशन क्या है, लीडिक सेल्स के ऊपर कौन से हार्मोन्स फंक्शन कर रहे हैं, these kind of things can be asked, ठीक है। Leydig cells as found in the human body are secretory source of what? अब आप इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट में बताने वाले हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। This is your homework question, assignment question, you will be answering this one, ठीक है। अगला वापस से देखो बेटा, मल्टीपल कॉन्सेप्ट एप्लीकेशन हमारे पास में फिर से आ गया है। यहाँ पर male and female reproductive system के कुछ स्ट्रक्चर्स का नाम हमारे सामने दिया हुआ है, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ovary, placenta, corpus luteum, Leydig cells. तो हमेशा ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने में सबसे इजीएस्ट ऑप्शन देखना चाहिए। यहाँ तीन female reproductive system के स्ट्रक्चर्स लिखे हैं, एक ही मेल सिस्टम का लिखा है। तो पहले अपन लीडिक सेल से एंड्रोजन लगा दो, डी का थ्री, डी का थ्री एक ही ऑप्शन में देख के रखा है, डायरेक्टली आंसर डी लगा देने का, क्योंकि यहाँ पर डाउटफुल बात है ही नहीं, राइट। तो आप अब चाहे तो मैच करें, अदरवाइज मैं तो मैच नहीं करती, बिकॉज मैंने देखा कि डी का थ्री एक ही ऑप्शन में देख के रखा है, ठीक है। तो इतना सिंपल ये क्वेश्चन तुम्हारे लिए हो गया, देखो 2020 में ही पूछा हुआ है ये, ठीक है बेटा। फिर female reproductive system से कैसे क्वेश्चंस आए, देखो हमारे सामने क्वेश्चन आया हुआ है कि फैलोपियन ट्यूब का कौन सा भाग ऐसा है जो कि नजदीक है ओवरी के। ऐसा ही क्वेश्चन आ सकता है, फैलोपियन ट्यूब का कौन सा पार्ट साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन है, फैलोपियन ट्यूब का कौन सा हिस्सा नैरो है और यूट्रस के साथ में कनेक्शन करता है। तो अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस इसी टॉपिक में से फ्रेम होकर के आ रखे हैं पहले। अभी राइट नाउ इस क्वेश्चन का आंसर जो है that will be infundibulum, because ovary के नजदीक पूछ रहे हैं, यूट्रस के नजदीक बोलता तो हम लगा देते इस्थमस, ठीक है। फिर आप देख रहे हैं वापस से डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन हमारे सामने आके रखा हुआ है, जैसे कि यहाँ पर हमारे को female reproductive system का डायग्राम दिया है बेटा, और पूछ रहे हैं हमारे से A B C D E F, इसमें एग्जैक्टली ये है क्या। तो अब तुम क्या करोगे, तुम देख पा रहे हो कि यहाँ पर ऑप्शंस के अंदर तो कुछ ए बोल रहा है कुछ बी बोल रहा है। हम ऐसे क्वेश्चन जब भी हमारे सामने आते हैं तो किस तरीके से इसको आंसर करते हैं, देखो तो हम सबसे पहले ना इजी से लेबलिंग चालू करो। सबसे कॉर्नर पे दिख रहा है अलग से विजाइना होगा, ये सर्विक्स होना चाहिए भाई, ये जो है फिंगर लाइक प्रोजेक्शन फिम्ब्रे होना चाहिए, सी पे जो देख के रखा है भाई ये इनफंडिबुलम होना चाहिए, ठीक है। देन उसके बाद में हम ये देख पा रहे हैं ए के ऊपर और बी के ऊपर कंफ्यूजन आएगा तो बी मायोमेट्रियम कर लो पहले, फिर आपके पास ए आ जाएगा, ए हो जाएगा आपका एंडोमेट्रियम, ठीक है। तो ऐसे करके आप ये क्वेश्चन को सॉल्व कर लो, पहले तो कर लिया। अब उसके बाद ऑप्शन देखो, तो अब यहाँ पर देखो पहला सी इनफंडिबुलम, सी इनफंडिबुलम है, आगे पढ़ेंगे, डी फिम्ब्रे, डी फिम्ब्रे है, आगे पढ़ेंगे, ई सर्विक्स, ई सर्विक्स है। तो क्या ये आंसर सही है? ये आंसर मुझे तो सही लग रहा है। अगला देखते हैं, डी ओविडक्ट, डी ओविडक्ट है, फनल तो है, ओविड्यूसल फनल बोल रहा है ये, सॉरी, ठीक है। Then E uterus, uterus E नहीं है तो कैंसिल कर दो, ठीक है। फिर ए पेरीमेट्रियम है ही नहीं, बिल्कुल एंडोमेट्रियम होता है, बी एंडोमेट्रियम है ही नहीं, तो एलिमिनेशन से भी जा सकते हैं हम, लेकिन हमें पहले यहाँ की पूरी लेबलिंग आनी चाहिए, तो पहले लेबल कर लो फिर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये होता है करेक्ट तरीका इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का। तो अभी हमने क्या क्या बातें देखी, फटाफट से एक बारी क्विकली देख लेते हैं कि कहां कहां से एग्जैक्टली क्वेश्चंस हमारे पास आएंगे। तो पहली बात तो यहाँ पर से मैच दी कॉलम टाइप के मल्टी कॉन्सेप्ट एप्लीकेशन क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। मल्टी कॉन्सेप्ट एप्लीकेशन वाले क्वेश्चंस यहाँ पर हमारे सामने बनते ही बनते हैं। देन इसके अलावा, इसके अलावा हमारे पास में यहां से जो क्वेश्चंस बनते हैं बेटा वो होता है diagram based questions. Diagram based questions भी हमारे पास यहां से बनते हैं, इंक्लूडिंग लेबलिंग, आइडेंटिफिकेशन ठीक है, and function, identification and function, ठीक है। और तीसरा टाइप का जो क्वेश्चन यहां से बन सकता है बेटा वो होता है सीक्वेंस वाला क्वेश्चन, कि सीक्वेंस में अरेंज करो, स्पेशली male reproductive system में सीक्वेंस बेस्ड क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आई एम रियली होपफुल कि आपको पता पड़ गया होगा कि कहां कहां पे हमें ध्यान देना है इस चैप्टर के इस टॉपिक में। Male and female reproductive system human reproduction chapter का पार्ट है, ठीक है। तो यहां पर मैं सेशन को एंड करना चाहूंगी and I am really hopeful कि सारे बच्चों को समझ में आ गया है where we have to focus, ठीक है, how how we have to solve the questions of multiple concept application from this topic, because this topic is a very very important one, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले सेशन में। अगर आपको ये सेशन पसंद आया है, आपके लिए यूजफुल साबित रहा है तो लाइक जरूर कर दीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स में ये सेशन का लिंक सर्कुलेट भी कर देना और कमेंट करके मुझे होमवर्क या असाइनमेंट के क्वेश्चन का आंसर जरूर दे देना, ठीक है बच्चों। इसी के साथ साथ में मैं आपको एक क्विक से इंफॉर्मेशन और दे देती हूँ। हम लोग आपके लिए लेकर के आ रहे हैं NCERT line by line question solving also, ठीक है। तो वो आपके सामने जल्द ही आने वाला है, आज ही आ जाएगा इनफैक्ट, उसकी पूरी डिटेलिंग आपको देने वाली हूं मैं, तो आप बने रहिए सेशंस के साथ में, ठीक है। अच्छा, इसी के साथ में एक छोटी सी इंफॉर्मेशन सारे बच्चों के लिए और है, a very small but a very important information is there for all of you, कि आपको सेशन के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दिखेगा बेटा, ठीक है। सेशन के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स देखने मिलेगा और वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स जो है बेटा, वन सेकेंड गाइस, केमिस्ट्री वाले सर का स्लाइड खुल गया इधर, ठीक है। तो जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसके अंदर बेटा आपको एक प्रॉपर, एक प्रॉपर, अ, लिंक मिलने वाला है। उस लिंक पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके लिए गिव अवे का काफी सारा, काफी सारा फ्री मटेरियल अवेलेबल है। वो गिव अवे में आपको नोट्स भी मिल रहे हैं फ्री में, NEET के पीवाईक्यूज मिल रहे हैं, सीबीएसई के पीवाईक्यूज मिल रहे हैं, काफी कुछ और भी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीजें उस लिंक को क्लिक करने पे आपको मिलेगी। लिंक को क्लिक करेंगे, आपको अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी कुछ भी डाल करके लॉगिन कर देना है, फिर आप उस पर फ्री मटेरियल डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो फटाफट से क्लिक कर दो लिंक पे जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देके रखी हुई है। अंतिम प्रहार सीरीज अटेंड कर रहे हो या नहीं, सात बजे सुबह सुबह रोज मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूं for your twelfth class board examination. अगर नहीं कर रहे हो तो आ जाना अगले क्लास में, कल हम लोग पढ़ेंगे principles of inheritance and variation, ठीक है। और आपका End Game सीरीज तो चल ही रहा है, ओके। तो Telegram जिसने ज्वाइन नहीं किया, Telegram ज्वाइन कर लिया करो यार, वहां पर डिटेल मिलती रहती है कि क्या सेशन आने वाले हैं, क्या न्यू प्लान है वगैरह वगैरह, ओके। तो मिलते हैं अगले क्लास में। Stay tuned and don't forget to like, share and subscribe Vedantu NEET Made Easy. Bye bye everybody, have a great day.